पहले मैं आपके साथ इस क्वेश्चन के कुछ डाउट्स ले लेता हूं। इस क्वेश्चन में कौन-कौन से पॉइंट्स थे जहां पे स्टूडेंट्स को डाउट आ रहा है। पहली चीज ये पॉइंट नंबर थर्ड, पहले पॉइंट नंबर थर्ड डिस्कस कर लेते हैं। वेजेस में इंक्लूड है, वेजेस में चार हजार इंक्लूड है। अगर आपको नहीं भी समझ आता तो भी क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस हैं कि भाई वेजेस में कुछ गलती से इंक्लूड हो गया है। इसका मतलब आपने क्या करना है, पहली चीज जितने भी वेजेस हैं उसमें से माइनस कर देना चार हजार। अभी लॉजिक तो अभी खुद समझ आ जाएगा, बस इतना याद रखना वेजेस में चार हजार इंक्लूड हैं इसलिए वेजेस में से माइनस करेंगे। एक बार चेक करते हैं, हमारे पास ये रहे वेजेस, ये रहे वेजेस, और वेजेस का अमाउंट कितना दिया हुआ था, वेजेस का अमाउंट है टेन थाउजेंड। तो टेन थाउजेंड में से आपने फोर थाउजेंड माइनस करे, जो नेट आंसर आया सिक्स थाउजेंड, ये आपका आएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। वेजेस वाला पॉइंट एक खत्म। मगर इसका दूसरा इफेक्ट, ये जो वेजेस खर्चा किया था ये construction of shed for employees and customer. Shed का मतलब होता है बिल्डिंग, लैंड एंड बिल्डिंग। आपने कंस्ट्रक्शन करा है, बिल्डिंग बनाई है एम्प्लॉइज और कस्टमर्स की शेड, छत के लिए। तो कंस्ट्रक्शन का मतलब ही होता है आपने ये खर्चा किस पे करा है, बिल्डिंग पर। और मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, कोई भी expense, any expense incurred on purchasing of assets या असेट्स बनाने में कोई भी खर्चा होता है तो वो खर्चा, जैसे यहाँ पे चार हजार का खर्चा था, तो वो खर्चा खर्चा नहीं माना जाता, वो एक्सपेंस क्या माना जाता है, वो एक्सपेंस पार्ट ऑफ असेट मानी जाती है, वो असेट का एक हिस्सा होता है। तो एक्सपेंस तो नहीं है इसलिए मैंने एक्सपेंस से उसको हटा दिया, और मैं क्या करूंगा, इस असेट में जोड़ दूंगा। अब शेड का मतलब होता है बिल्डिंग, तो जरा देखें एक बारी शेड, ये रहा land and building. Land and building भी दस हजार की है। तो जब आप बैलेंस शीट में लैंड एंड बिल्डिंग दिखाएंगे, बैलेंस शीट के अंदर लैंड एंड बिल्डिंग दस प्लस चार, टोटल बिल्डिंग आएगी फोर्टीन थाउजेंड की।
और मैंने आपको बता दिया शेड क्या होता है, छोटी सी छत बना देते हैं जिससे बारिश वारिश में चीजें गीली ना हो। तो लैंड एंड बिल्डिंग आ गई चौदह हजार। अब इसमें एक और पॉइंट था, ये देखो पॉइंट नंबर फोर, डेप्रीसिएशन लग रहा है लैंड एंड बिल्डिंग पे दस परसेंट। अब बिल्डिंग पर डेप्रीसिएशन भी लग रहा है टेन परसेंट। बिल्डिंग है फोर्टीन थाउजेंड की, इसके ऊपर आपको डेप्रीसिएशन लगाना है टेन परसेंट। तो अगर आपका ये मिस्टेक होगा तो आपका डेप्रीसिएशन भी गलत आएगा, फाइनली डेप्रीसिएशन आएगा फोर्टीन हंड्रेड। ये एक पॉइंट हो गया हमारा डिस्कशन का। दूसरा पॉइंट, पॉइंट नंबर टू, फिर दोबारा से देखते हैं। सैलरी पेड टू हरी, ये रेक्टिफिकेशन चैप्टर आ गया। मैं जरा इसको सैलरी पेड टू हरी, सैलरी अगर हमने हरी को पे करी है तो पहला क्वेश्चन ये है सर इसकी करेक्ट एंट्री क्या होगी? सैलरी पेड टू हरी, जी करेक्ट एंट्री मैं यहाँ लिख देता हूँ, करेक्ट एंट्री होगी इसकी। सैलरी एक एक्सपेंस है, salary account debit to cash, Hari का नाम नहीं आता, एक्सपेंस में कभी भी नाम नहीं आता, सैलरी टू कैश ये आपकी है करेक्ट एंट्री। इन्होंने गलती से क्या करा, रॉन्गली गलती से डेबिट कर दिया हिज पर्सनल अकाउंट, हिज का मतलब हरी का, हरी का अकाउंट डेबिट कर दिया। यानी सर इन्होंने गलती क्या करी, इनकरेक्ट एंट्री, इन्होंने गलती से सैलरी की जगह किसका अकाउंट कर दिया, हरी का, ये इन्होंने एंट्री कर दी। अब आपको करना है रेक्टिफाई एंट्री, रेक्टिफिकेशन चैप्टर आ गया। अगर ध्यान से देखो कैश अपनी जगह ठीक है, कैश क्रेडिट होना चाहिए था, क्रेडिट ही है। हरी, हरी गलती से डेबिट हो गया, गलती से हरी डेबिट हो गया, तो आप हरी को क्या करोगे, आप हरी को क्रेडिट कर दोगे। और सैलरी को डेबिट करना चाहिए था, करेक्ट पोजीशन है, सैलरी को डेबिट करना चाहिए था, तो सैलरी को आप डेबिट कर दोगे। ये है आपकी करेक्ट एंट्री, मतलब रेक्टिफाई एंट्री। अब इस एंट्री का फाइनल अकाउंट्स में क्या इफेक्ट पड़ेगा ढूंढते हैं। पहले पहले हरी का बैलेंस ढूंढते हैं, ढूंढो कहाँ है हरी, ये रहा हरी, कितने का हरी है, चार हजार। तो इस हरी को ये क्या कर रखा है, ध्यान से देखो, हरी को आपने क्या कर रखा है, डेबिट कर रखा है चार हजार से। बट हमने क्या करना है, दोबारा से देखते हैं।
हमने हरी को अब क्रेडिट करना है, खत्म करना है। इसका मतलब आप हरी में से चार हजार रुपये हटा दोगे। जैसे ही चार हजार हटाएंगे हरी खत्म हो जाएगा, हरी तो हो गया खत्म, अब ये कहीं नहीं आएगा। और एक जगह माइनस किया है तो दूसरी जगह प्लस करोगे, सैलरी के अंदर डेबिट करना है चार हजार, सैलरी के अंदर डेबिट करेंगे चार हजार। ये देखो आंसर, सैलरी में डेबिट करेंगे चार हजार, इसका मतलब सैलरी में प्लस करेंगे चार हजार और हरी के अकाउंट से माइनस करेंगे चार हजार। ये इसका डबल ट्रीटमेंट है बेटा। होप जिन बच्चों को डाउट था वो डाउट क्लियर हो गया होगा। मैं अब आगे चलना चाहता हूं, पहले कुछ नया सीखते हैं फिर वापस आएंगे आपके डाउट्स पर। चलिए पहले एक बार फटाफट आप सब बच्चों को मैं म्यूट कर देता हूं और हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो पेपर में बहुत ज्यादा चांसेस हैं इनके आने के। ऐसे ही मैं एक और क्वेश्चन आप सबको भेजूंगा बेटा। फोर थाउजेंड सिर्फ सैलरी में आएगा और हरी का अकाउंट गायब हो जाएगा, कहीं नहीं आएगा। हरी जीरो हो जाएगा, कहीं नहीं आएगा हरी। सैलरी में चार हजार ऐड करेंगे। चलिए सबसे पहले थ्री मार्क्स के अंदर या फोर मार्क्स के अंदर एक क्वेश्चन कंफर्म आएगा। ये कंफर्म क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आएगा आपसे जर्नल एंट्री के ऊपर। जर्नल एंट्री के ऊपर क्वेश्चन आएगा कंफर्म। क्वेश्चन क्या है जरा मैं आपको बता देता हूं आराम से। जर्नल एंट्रीज किसकी आएंगी? जर्नल एंट्रीज आएंगी आपके पास जो आपने मेरे से सीखा था बैड डेब्ट्स, और आपने मेरे से सीखा था प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स। इनके ऊपर वो आपसे पूछेंगे जर्नल एंट्री। मैं आपको क्वेश्चन के थ्रू इनकी एंट्री सिखाता हूँ, बहुत ध्यान से सीखना। फोर मार्क्स का सेपरेट क्वेश्चन आएगा। ये देखो, ये क्वेश्चन है जो हमने आपके साथ पहले भी डिस्कस किया था। मैं ऐसा करता हूं इस क्वेश्चन का एक बार देखते हैं जरा। चलिए मैं एक ट्रायल बैलेंस क्वेश्चन को यहीं पे ट्रायल बैलेंस बना देता हूं और आप सब बच्चे उसकी जर्नल एंट्री पास करेंगे। ये रहा ट्रायल बैलेंस, डेबिट क्रेडिट, यहाँ पे डेटर्स दिए हुए हैं, वन लाख के। सिंपल क्वेश्चन है, मुझे बस आपको एंट्री सिखानी है। यहाँ पे डेटर्स दिए हुए हैं वन लाख के। अब नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन एडजस्टमेंट दे रखी है, कह रहे हैं बैड डेब्ट्स हो गए, bad debts amounting to rupees five thousand, पांच हजार के बैड डेब्ट्स हो गए। हमें इसकी एंट्री करनी है। पांच हजार डूब गए, एक्सपेंस हो गया। आओ जरा इसकी एंट्री करें। बैड डेब्ट्स की एंट्री क्या होती है? बैड डेब्ट्स दोस्तों एक एक्सपेंस होता है। बैड डेब्ट्स क्या होता है? हमारा एक्सपेंस होता है, और एक्सपेंस हमेशा क्या होते हैं? डेबिट। तो बैड डेब्ट्स हमारा एक्सपेंस है और एक्सपेंस हमेशा क्या होते हैं? डेबिट। और इससे हमारे डेटर, डेटर कम हो जाते हैं, असेट कम हो गया। अगर असेट कम होता है तो हम क्या करते हैं? क्रेडिट। ये बेसिक रूल है। ये एक्सपेंस है, मैं यहाँ लिख देता हूं, एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है, एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है, और डेटर हमारी असेट है, असेट कम हो रही है। तो बैड डेब्ट्स टू डेटर पांच हजार। उसके बाद ये बैड डेब्ट्स कहाँ चले जाते हैं? जितना भी खर्चा होता है सारे के सारे एक्सपेंसेस कहाँ चले जाते हैं? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। सारे के सारे खर्चे कहाँ चले जाते हैं? Profit and loss account. इस खर्चे को उठाकर, ये खर्चा क्या हो रहा था? डेबिट हो रहा था, तो ये खर्चा कहाँ चला जाएगा? क्रेडिट में। खत्म। सारे के सारे एक्सपेंस कहाँ चले गए? प्रॉफिट एंड लॉस में। पांच हजार, पांच हजार। ये एंट्री होती है बैड डेब्ट्स की। पहले खर्चा बीइंग बैड डेब्ट्स इनकर्ड, फिर ये खर्चा कहाँ चला गया? प्रॉफिट एंड लॉस में, being bad debts transfer to profit and loss account. ये होती है नॉर्मल एंट्री। और आपको पता है, मैं जब आपको प्रिपेयर करता था फाइनल अकाउंट्स, तो ये देखो P and L, P and L में आप यहां दिखाते थे टू बैड डेब्ट्स, फॉर्मूला होता था इसका न्यू प्लस ओल्ड, फॉर्मूला भी याद रखना, न्यू प्लस ओल्ड। और ये पी एंड एल में कौन सी साइड दिखाते थे आप? डेबिट साइड। ऐसा आप करते थे। मैंने सिर्फ जर्नल एंट्री करके दिखाई है पी एंड एल डेबिट में, आप भी डेबिट करते थे, मैंने भी डेबिट करा है टू बैड डेब्ट्स, खत्म। तो ये एंट्री होती है बैड डेब्ट्स की। सारा खर्चा कहाँ चला जाता है? पी एंड एल के अंदर।
क्या आपको बेसिक एंट्री समझ आई है? मुझे फटाफट एक बार चैट बॉक्स में बताओ, मैं अब इसे टेक्निकल करूंगा। जल्दी से बताइए, क्या आपको बेसिक एंट्री समझ आई है? फटाफट जल्दी से बताइए मुझे, यस और नो। बेटा चैट बॉक्स में जल्दी जल्दी रिप्लाई करो सारे बच्चे, फिर हम आगे चलेंगे। पहली एंट्री आपको मैंने बता दी। पी एंड एल के अंदर, पी एंड एल में पहले भी आप डेबिट करते थे। विदुषी आपका डाउट है, आप पी एंड एल में पहले भी डेबिट करते थे बैड डेब्ट्स, ये खर्चा है, सारे खर्चे कहाँ चले जाते हैं? पी एंड एल में। मैंने वही एंट्री करी है, पी एंड एल डेबिट, तो आपको हमने भी पी एंड एल डेबिट कर दिया। और to bad debts, bad debts कहाँ चले गए? बैड डेब्ट्स चले गए पी एंड एल में। कोई भी खर्चा होता है उसकी यही एंट्री होती है। मैं आपको एक और एंट्री करके दिखाता हूँ जिससे आपको और इजी समझ आ जाएगा। मुझे एक बात बताओ, वेजेस, दोस्तों वेजेस पे करे हैं, वेजेस खर्चा है, वेजेस हमने पे करे हैं, तो हम क्या एंट्री करेंगे? Wages account debit to cash account, यही एंट्री होती है वेजेस पे करने की। मान लेते हैं पांच सौ रुपए हमने पे करे, यस, वेजेस टू कैश। अब सर ये जितने भी खर्चे होते हैं ये फाइनली जब आप अकाउंट्स बनाते हो, वेजेस ट्रेडिंग में जाता है या पी एंड एल में, ये आप बच्चे बताएंगे। वेजेस कहाँ जाते हैं? वेजेस जाते हैं ट्रेडिंग में। ट्रेडिंग में किस तरफ? डेबिट साइड में। आप यहां लिखते हो टू वेजेस पांच सौ रुपए। मैं बस आपसे ये बोल रहा हूं, मुझे इसकी जर्नल एंट्री बताओ। तो इसकी जर्नल एंट्री क्या हुई? ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो इसकी जर्नल एंट्री होती है ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट। वहां मैंने प्रॉफिट एंड लॉस लिखा था, अब मैं लिखूंगा trading account debit to to wages account. तो ये एंट्री होती है जब आप फाइनल अकाउंट्स बनाते हो। पहली एंट्री ये, दूसरी एंट्री ये। यस, तो ये आप सब बच्चों को क्लियर हो गया। कहानी को आगे लेके चलते हैं दोस्तों। यहां पर एक प्रोविजन पहले से ही रखा हुआ है, provision for doubtful debts, provision रखा हुआ है आठ हजार। बहुत ध्यान से समझना, प्रोविजन, प्रोविजन जो होता है एक तरह से प्रोविजन होता है गुल्लक।
हाँ प्रोविजन बेटा, प्रोविजन का फॉर्मूला होता है न्यू माइनस ओल्ड, मगर लॉजिक, लॉजिकली अगर बात करूं तो प्रोविजन क्या होती है, गुल्लक होती है। ये गुल्लक हम क्यों बनाते हैं? हम अपने घर में भी गुल्लक बनाते हैं, पिगी बैंक। हम ये गुल्लक इसलिए बनाते हैं कि अगर कोई नुकसान हुआ तो हम पैसा गुल्लक से निकाल लेंगे। जब भी कोई इमरजेंसी आती है तो हम अपने गुल्लक को तोड़ देते हैं। अब सुनो जरा इस क्वेश्चन में ध्यान से। बैड डेब्ट्स हुए पांच हजार, बहुत ध्यान से सुनना। मैंने एंट्री करी, पांच हजार डूब गए, मैंने एंट्री करी, सेम क्वेश्चन है, मैंने लिखा bad debts account debit to debtor account, मेरे डेटर खत्म हो गए, पांच हजार रुपए का मुझे नुकसान हो गया। ये एंट्री तो होगी होगी। फिर सेकंड एंट्री, मैंने सेकंड एंट्री इस खर्चे को कहाँ डाल दिया, मैंने इस सारे खर्चे को डाल दिया profit and loss account debit to bad debts. ये एंट्री मैंने कर दी पांच हजार पांच हजार। अब दोस्तों ये एंट्री अभी तक ठीक थी, बट अब ये गलत हो गई। क्यों गलत हो गई? जितना भी नुकसान हुआ है आपको, जितना भी खर्चा हुआ है, ये सारा खर्चा अकाउंट्स कहता है ये सारा खर्चा पहले कहां से निकालोगे? ये खर्चा पहले निकालोगे अगर कोई गुल्लक है, अगर कोई गुल्लक है तो ये खर्चा इस गुल्लक से निकालो। अगर सर ये गुल्लक नहीं होती, अगर ये गुल्लक नहीं होती तो सारा का सारा खर्चा कहाँ चला जाता? पी एंड एल में। बिल्कुल सही जवाब। अगर ये गुल्लक नहीं होती तो सारा खर्चा कहाँ चला जाता? प्रॉफिट एंड लॉस में। बट अगर आपने पहले से ही कोई प्रोविजन, कोई गुल्लक बना रखी है, तो गुल्लक का पर्पस होता है ये खर्चा, ये जो नुकसान है, ये पहले कहाँ से निकलेगा? इस गुल्लक से निकलेगा। इसका मतलब चेंजेस पे ध्यान दो, पी एंड एल के अंदर नहीं आएगा ये खर्चा, पी एंड एल से नहीं जाएगा ये खर्चा। पता है कहाँ से जाएगा? ये खर्चा जाएगा इस गुल्लक से, provision for doubtful debt account debit पांच हजार। एंट्री होगी ये प्रोविजन टू बैड डेब्ट्स, ये एंट्री होगी इसकी।
दोबारा से देखो, प्रोविजन गुल्लक है, गुल्लक का कौन सा बैलेंस है? क्रेडिट। इस गुल्लक को आपको तोड़ना पड़ेगा। जैसे ही कोई नुकसान हुआ, जैसे ही कोई नुकसान हुआ आप इस गुल्लक को तोड़ोगे। तोड़ेंगे कैसे? ये क्रेडिट में है, तो आप बताओ अगर मुझे इसको तोड़ना है, ये क्रेडिट साइड में है, तोड़ने के लिए मैं प्रोविजन को क्या कर दूंगा? मैं इसे कर दूंगा डेबिट। ये गुल्लक टूट गई और इस नुकसान को मैंने इस गुल्लक से निकाल लिया। इन दोनों एंट्रीज में पहले आपको ये समझ आना चाहिए सर पी एंड एल क्यों नहीं लिखा। कोई भी खर्चा वो पी एंड एल में जाता है, कोई भी खर्चा वो पी एंड एल में जाता है, बट अगर खर्चे के लिए पहले ही कोई गुल्लक बना रखी है तो वो खर्चा पहले गुल्लक से निकलेगा। एक और क्वेश्चन करता हूं तब आपके दिमाग में और क्लियर होगा, फिर मैं आपके डाउट्स लूंगा इसी टॉपिक पे, क्योंकि ये कंफर्म आएगा ही आएगा। ये लो एक और एग्जांपल, ध्यान से देखना। ये ट्रायल बैलेंस है। इस क्वेश्चन के साथ शायद आपको थोड़ा बहुत समझ आ जाए कि सर हम ये एंट्री कैसे कर रहे हैं। यहां लिखा मैंने डेटर, डेटर लिखा, मान लेते हैं पचास हजार। पहले से ही आपके पास एक प्रोविजन है, यानी एक गुल्लक है, और उस गुल्लक में पैसा पड़ा है दस हजार। गुल्लक में पैसा पड़ा हुआ है दस हजार प्रोविजन के अंदर। नीचे एडजस्टमेंट में आपको नुकसान हो गया, फाइनली पैसे डूब गए, पैसे डूब गए बारह हजार रुपए। अब समझो जरा ध्यान से दोस्तों, फाइनली बैड डेब्ट्स कितने हो गए? बारह हजार। बारह हजार डूब गए। अब ये जो नुकसान है, पहले पता है ये नुकसान आप कहां से निकालोगे? पहले ये नुकसान निकालोगे आप गुल्लक से। गुल्लक को तोड़ना पड़ेगा। गुल्लक में कितने पैसे हैं? गुल्लक में है दस हजार। दस हजार तो इस गुल्लक से निकाल लिए, अभी भी कितना नुकसान बच गया जल्दी से बताओ। पहले ये बताओ अभी भी दस हजार तो गुल्लक से निकाल लिया, कितना नुकसान बच गया? दो हजार का नुकसान अभी भी बच गया। वेरी गुड आकांक्षा। और ये नुकसान, अब गुल्लक तो खत्म, ये नुकसान पता है कहाँ चला जाएगा? ये नुकसान चला जाएगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस में। वेरी गुड कसक। तो ये होता है लॉजिक कि सर पहले नुकसान कहाँ से निकलेगा? प्रोविजन से। और अगर गुल्लक में पैसा कम पड़ गया तो कहाँ जाएगा? पी एंड एल में। मैं अब आपको एंट्री करके दिखाता हूं, सुनना जरा ध्यान से। एंट्री।
पहली एंट्री, पहली एंट्री तो बड़ी आसान है, पहली एंट्री तो आपको याद कर लो। पहली एंट्री तो होगी बैड डेब्ट्स डेबिट, नुकसान तो हुआ है जी। पहली एंट्री तो दोस्तों बैड डेब्ट्स टू डेटर होनी ही होनी है। इसका मतलब बारह हजार रुपए तो डूबे ही डूबे हैं। मगर दूसरी एंट्री बहुत ध्यान से, नकुल ने आंसर सही बताया। दूसरी एंट्री, ये बैड डेब्ट्स पहले कहां से निकालूंगा? प्रोविजन से। प्रोविजन क्या हो रहा है? क्रेडिट। इसे खत्म करो, इस गुल्लक को तोड़ो। इस गुल्लक को तोड़ेंगे तो हम प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स को क्या करेंगे? डेबिट। दस हजार से डेबिट कर देंगे। गुल्लक टूट गई, गुल्लक तो टूट गई। टू, टोटल बैड डेब्ट्स कितने हुए थे? टोटल बैड डेब्ट्स ध्यान से देखो, टोटल बैड डेब्ट्स हुए थे बारह हजार। सर ये एंट्री टैली नहीं कर रही, ऊपर प्रोविजन दस हजार है, नीचे बैड डेब्ट्स हैं बारह हजार, ये एंट्री टैली नहीं कर रही। अब जो डिफरेंस आएगा वो आपका कहाँ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। कितना डिफरेंस आएगा? दो हजार। तो ये हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में कितना गया? टू थाउजेंड। अब आप सब बच्चे, ये तो है लॉजिक, ये सारी चीजें ट्वेल्थ में आपको लॉजिकली बताई जाती हैं। मैं आपको बस इलेवेंथ में हिंट देना चाहता था कि हाँ आपको पता होना चाहिए। आप सब बच्चे क्या करते हैं इलेवेंथ क्लास में? आप बच्चे कहते हैं कि सर ये सब छोड़ो, सीधा बताओ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्या फॉर्मूला होता है। आप कहते हो सीधा ये बताओ बैड डेब्ट्स का क्या फॉर्मूला होता है। तो मैंने कहा बैड डेब्ट्स का फॉर्मूला होता है न्यू प्लस ओल्ड, ये होता है बैड डेब्ट का फॉर्मूला। आपने कहा सर हमने रट लिया। फिर मैंने आपसे पूछा प्रोविजन का क्या फॉर्मूला होता है, तो आपने कहा प्रोविजन का फॉर्मूला होता है न्यू माइनस ओल्ड। बस इलेवेंथ के बच्चे इसमें खुश हो जाते हैं, न्यू प्लस ओल्ड और न्यू माइनस ओल्ड। मैं आपको एक बार करके दिखाता हूं। ये बताओ bad debts, new bad debts कितने हैं? बारह हजार। तो मैंने यहां लिखा न्यू बैड डेब्ट्स बारह हजार। ओल्ड, ओल्ड होता है ट्रायल बैलेंस में।
ट्रायल बैलेंस में बैड डेब्ट्स है ही नहीं, छोड़ दिया। फिर आता है provision new, new provision, new provision नीचे है नहीं, इसको भी छोड़ दिया। फिर आता है old, old provision, old provision question में गिवन था दस हजार, तो हमने ओल्ड प्रोविजन को हमने यहाँ लिख दिया दस हजार और ये नेगेटिव। अगर आप ध्यान से देखो तो मेरा नेट आंसर पता है कितना आ रहा है? नेट आंसर आ रहा है पी एंड एल के अंदर दो हजार। और अगर हम लॉजिकली देखें, आप लॉजिकली भी चेक कर सकते हो, देखो जरा पी एंड एल के अंदर कितना अमाउंट आ रहा है, पी एंड एल में आ रहा है दो हजार। तो ये जर्नल एंट्रीज आपको ट्वेल्थ में भी सिखाई जाती हैं। अगर बच्चों अगर समझ आ गया तो अभी बढ़िया हो गया काम आपके लिए। मुझे बताओ क्या ये एंट्री समझ आई है, क्या हुआ, जल्दी से बताओ, अदरवाइज फिर मैं आपको अनम्यूट करूंगा। बेटा इसमें डाउट होने के चांसेस ज्यादा हैं क्योंकि ये खतरनाक एंट्रीज हैं। जी अगर किसी को डाउट है तो फिर मैं अनम्यूट करूंगा, जल्दी से बताएं मुझे। बेटा एनी डाउट, समझ आ गई बात आपको? मैं एक बार ऐसा करता हूं, मैं आपको अनम्यूट कर देता हूं। मैंने अनम्यूट कर दिया, आपको किसी भी को डाउट है आप पूछ सकते हो आप मेरे से, जल्दी से बताओ एनी डाउट्स। स्टार्टिंग में मैंने कुछ पॉइंट्स कराए थे, अभी आपके साथ डिस्कस कर लूंगा, पुराने क्वेश्चन के थे, तो आपको ये बात मेरी समझ आ गई है, डाउट नहीं है। मैं आगे चलना चाहता हूं आपके साथ। मैंने म्यूट कर दिया आप सबको दोबारा से। चलिए अब हम और पॉइंट करते हैं आपके साथ। ये बातें आपको समझ आ गई। कुछ बातें थियोटिकल भी आपके साथ डिस्कस करना है। अच्छा, मैंने आपको लास्ट क्लास में एक ट्रीटमेंट बताया था। चलो पहले मैं आपके साथ एक थियोटिकल चीज डिस्कस कर लूं। दोस्तों ये वन मार्कर क्वेश्चन आएगा, टू मार्कर, ये कुछ चीजें तो हर साल आती ही आती हैं। ये टू मार्कर क्वेश्चन आएगा, वो पूछेंगे एक्सपेंडिचर क्या होता है, एक्सपेंडिचर क्या होता है।
तीन तरह के एक्सपेंडिचर होते हैं। एक होता है revenue, revenue expenditure. Revenue expenditure का मतलब जिसको आप सब बच्चे क्या बोलते हैं, आप सब जिसको एक्सपेंस बोलते हो, उसको बोला जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। यस कसक, वेरी गुड। ये होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और आपको पता है एक्सपेंस, एक्सपेंस या तो ट्रेडिंग में आएंगे या एक्सपेंस कहाँ आते हैं, पी एंड एल। तो जो नॉर्मल एक्सपेंसेस होते हैं उन्हें हम क्या बोला जाता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और बताता हूं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन से होते हैं, which are recurring in nature. Recurring in nature, recurring का मतलब हर महीने हर साल बार बार होते रहते हैं, रिकरिंग इन नेचर। जैसे सैलरी, इलेक्ट्रिसिटी, रेंट, सारे खर्चे आपको पता है वो बार बार होते हैं बिजनेस के अंदर, उसे बोला जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। एक और होते हैं जिन्हें बोला जाता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल और कैपिटल एक्सपेंडिचर को सिंपल भाषा में बोला जाता है असेट्स। मींस जब भी आप कोई असेट खरीदते हो तो उस असेट को हम टेक्निकली क्या बोलते हैं, it is called capital expenditure. हाँ, cost incurred on purchase of assets. जब भी असेट्स की बात आती है तो वो कहाँ चले जाते हैं, बैलेंस शीट में, और उसे क्या बोला जाता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। और आप सबको पता है असेट्स हम बार-बार नहीं खरीदते बेटा, बिजनेस के अंदर हम असेट्स बार-बार नहीं खरीदते। इसका मतलब ये होता है non recurring in nature. Recurring का मतलब होता है बार-बार, और ये होता है नॉन रिकरिंग नेचर। कभी-कभी हम असेट्स खरीदते हैं। मुझे एक एग्जांपल बताओ, मैंने अपने बिजनेस में मोबाइल खरीदा, जल्दी से बताओ मोबाइल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या कैपिटल एक्सपेंडिचर, बताइए मुझे फटाफट बताओ, रेवेन्यू है या कैपिटल है? बेटा मोबाइल कौन सा एक्सपेंडिचर है? तो मोबाइल असेट होती है, असेट का मतलब ये हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर है। मैंने अपने इंस्टीट्यूट में रेंट पे करा, किराया दिया, रेंट जी, ये बताइए ये कौन सा एक्सपेंडिचर है, जल्दी से बताओ। तो ये है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। आपसे इसके बारे में दो क्वेश्चंस पूछेंगे कंफर्म। वेरी गुड सृष्टि। अब सुनना जरा ध्यान से, वो आपसे पूछेंगे, ध्यान से देखते हैं क्या लिखा है। इंस्टॉलेशन Installation charges, installation charges. आपने अपने इंस्टीट्यूट में एक व्हाइट बोर्ड लगवाया बेटा, व्हाइट बोर्ड लगवाया और उसको लगवाने के इंस्टॉलेशन चार्जेस दिए। अब आपको पता होना चाहिए कोई भी असेट के ऊपर अगर कोई खर्चा होता है at the time of purchasing, वो खर्चा रेवेन्यू नहीं होता। क्या वो खर्चा रेवेन्यू होता है? सो आंसर इज नो। ऐसे खर्चों को हमेशा हम असेट्स का पार्ट मानते हैं, यानी वो कौन सा खर्चा होता है? कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो इन बातों को आपने ध्यान रखना है। और बताता हूं मैं आपको, एक और खर्चा होता है जिसको बोला जाता है डेफर्ड, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये दोस्तों ये इन दोनों का मिक्सचर है, रेवेन्यू और कैपिटल, इन दोनों का मिक्सचर है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इन दोनों का मिक्सचर है, इसका मतलब इसका कुछ पार्ट, कुछ पार्ट तो आएगा पी एंड एल के अंदर, खर्चा मान लेंगे, और कुछ पार्ट आएगा बैलेंस शीट के अंदर। तो this is called deferred revenue expenditure, जिसका एक ही एग्जाम्पल लिखा होता है बुक्स के अंदर, और वो एग्जाम्पल है हैवी। ये एक ही एग्जाम्पल है। हाँ, very good Samiksha. Heavy expenditure, heavy advertisement, heavy advertisement expenditure उसे बोला जाता है दोस्तों। हाँ, यही एक ही निधि और समीक्षा ने बता दिया, एक ही एग्जाम्पल है हैवी एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर, वो होता है डेफर्ड रेवेन्यू। जैसे मैं आपको बताऊं, ये कुछ पी एंड एल में भी आते हैं और कुछ कहाँ आते हैं बैलेंस शीट के अंदर। एक क्वेश्चन देखते हैं जरा, मैं आपको ये पॉइंट बेटा कंफर्म आएगा पेपर में, देखते हैं अगर वो क्वेश्चन मिल गया तो अभी आपको करा देता हूं। ये देखो मिल गया, क्वेश्चन मिल भी गया। एक एडजस्टमेंट है, ट्रायल बैलेंस में एडवर्टीजमेंट दिया हुआ है पचास हजार, सिंपल एडवर्टीजमेंट है पचास हजार। नीचे लिखा है एडजस्टमेंट में write off one fifth of advertisement expense this year. इस पचास हजार में से सिर्फ वन फिफ्थ आपको राइट ऑफ करना है, खत्म करना है।
इसका मतलब पचास हजार का वन फिफ्थ पता है कितना हुआ? पचास हजार का वन फिफ्थ हुआ दस हजार। राइट ऑफ का मतलब होता है इसको आप डालोगे पी एंड एल में। तो सर बाकी का खर्चा कितना बचा? बाकी का खर्चा बचा चालीस हजार। उसे कहाँ दिखाओगे? उसको दिखाओगे बैलेंस शीट के अंदर। तो दिस इज कॉल्ड, ऐसे खर्चों को बोला जाता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जिसका कुछ पार्ट पी एंड एल में चला जाता है और कुछ पार्ट बैलेंस शीट में चला जाता है। तो मैं यहाँ पे पी एंड एल में दिखाऊंगा एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर सिर्फ वन फिफ्थ, वन फिफ्थ मतलब दस हजार, और बैलेंस शीट में असेट में दिखाऊंगा, मैं दिखाऊंगा एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर चालीस हजार। तो ये बहुत बड़े-बड़े एक्सपेंसेस होते हैं एडवर्टीजमेंट को, और उनको इस तरह से खत्म किया जाता है। तो ये होते हैं हैवी एडवर्टीजमेंट, रेवेन्यू, कैपिटल। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। मेरे पास कुछ नोट्स हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, इनको जरूर पढ़ के जाना पेपर में। ये देखो, ये डिफरेंस है, आपकी बुक में भी डिफरेंस दिया होगा। जल्दी जल्दी चलते हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर और दूसरा एक्सपेंडिचर है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, इनके बीच का डिफरेंस आइए जरा ध्यान से। कैपिटल एक्सपेंडिचर का नेचर, नेचर ये असेट होती है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ये एक्सपेंस होता है, ये सब पता है। रिकॉर्डिंग, अगर असेट है तो कहाँ जाएगी? बैलेंस शीट के अंदर। अगर असेट है तो कहाँ जाएगी? बैलेंस शीट के अंदर। और अगर एक्सपेंस है तो कहाँ जाएगा? या तो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा या कहाँ जाएगा? ट्रेडिंग। नीचे कुछ एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं। Examples, cost of plant and machinery, cost of land and building, furniture and fixtures, asset के एग्जाम्पल हैं। यहां देखो, डेप्रीसिएशन एक्सपेंस है, रेंट, रिपेयर्स एंड इंश्योरेंस ये एक्सपेंस है। और आगे चलते हैं, इसका पीरियड देखते हैं। It benefit extends to more than one year, एक साल से ज्यादा बेनिफिट मिलता है। कोई भी असेट खरीदते हैं उसका बेनिफिट एक साल से ज्यादा मिलता है, मगर इसका बेनिफिट विद इन द ईयर, उसी साल एग्जॉस्ट हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसी साल खत्म हो जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस है ये वाला, पॉइंट नंबर टू दोस्तों, असेट्स खरीदते हैं to increase earning capacity of the business. Assets खरीदा जाता है अर्निंग कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, मगर रेवेन्यू खर्चे किए जाते हैं प्रॉफिट्स के लिए, अर्निंग प्रॉफिट, प्रॉफिट कमाने के लिए ये खर्चे किए जाते हैं। मुझे एक बात बताओ, ये जो नोट्स हैं, ये जो नोट्स से मैं आपको पढ़ाता हूं, ये नोट्स मुझे पहले टाइप कराने पड़ते हैं, फिर प्रिंट आउट लेना पड़ता है, इस पे खर्चा होता होगा। मैं आपसे छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ये जो नोट्स बनाने पे खर्चा है, ये कैपिटल है या रेवेन्यू है? आप मुझे बताएंगे जी, जल्दी से बताओ। ये मैं पेन परचेज करके लाता हूं, ये सारे खर्चे, ये रेवेन्यू है या कैपिटल है? कसक का आंसर आ गया बेटा, बाकी सब बच्चे मुझे बताओ। ये नील का आंसर भी आ गया, समीक्षा, और बताइए ये खर्चे कौन से हैं? तीन बच्चों के आंसर आ गए हैं। So answer is correct, answer is revenue. बिल्कुल ये रेवेन्यू खर्चे हैं, क्योंकि इनसे हम क्या कमाते हैं? अर्निंग प्रॉफिट। आकांक्षा का आंसर भी आ गया, अर्निंग प्रॉफिट्स। तो ये डिफरेंस है, और आपको ये याद रखना है कि सर डेफर्ड रेवेन्यू इन दोनों का मिक्सचर होता है। पेपर में आपकी बुक में कुछ इलिस्ट्रेशंस दे रखी हैं बेटा, आप जरूर उसको पढ़ना, क्योंकि हम इस चैप्टर को एंड करेंगे आज, बट आप उसको जरूर पढ़ लेना, क्योंकि वो पेपर में कंफर्म आएगा ही आएगा आपके सामने। चलो एक बात बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर दो, देखते हैं कितने बच्चों को पता है। गुडविल आंसर बताओ, A B C D. Goodwill कौन सी असेट है? फिक्टिशियस, टेंजिबल, इंटेंजिबल, करंट। जल्दी से बताओ गुडविल कौन सी असेट है, फटाफट बताओ गुडविल कौन सी असेट होती है। So answer is C, very good. Goodwill होती है इनटेंजिबल असेट। और देखते हैं आपके साथ इस पॉइंट को पढ़ेंगे, point number thirteen, expenditure incurred on fixed assets which increases earning capacity. बताओ दोस्तों क्या आंसर है? खर्चा जो असेट पे होता है उसकी कैपेसिटी इंक्रीज करने के लिए, कैपिटल होता है रेवेन्यू या डेफर्ड रेवेन्यू, बताइए जरा।
तो इसका करेक्ट आंसर है कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये लो, शायद आप में से ये बच्चों को नहीं आता होगा। Closing stock shown inside the trial balance. दोस्तों क्लोजिंग स्टॉक हमेशा बाहर होता है, बट यहां लिखा है इनसाइड द ट्रायल बैलेंस। अगर ट्रायल बैलेंस में है तो एक अफेक्ट पड़ेगा। अब ये बताओ ट्रेडिंग में आएगा या बैलेंस शीट में? ट्रेडिंग में आएगा या बैलेंस शीट में? So correct answer is balance sheet. अगर ट्रायल के अंदर होता है तो बैलेंस शीट में दिया होता है। वेरी गुड, सिर्फ एक जगह आएगा बैलेंस शीट में। ये बताओ पॉइंट नंबर ये, which of the following not shown in balance sheet. Nakul ने आंसर बता भी दिया। बैलेंस शीट में क्या नहीं आता? डेटर आते हैं, पेटेंट्स भी आते हैं, क्लोजिंग भी आता है। So correct answer is opening stock, वो बैलेंस शीट में नहीं आता। और देखते हैं, ये वाला बताओ मुझे जल्दी जल्दी। Revenue expenditure transfer to, revenue कहाँ जाते हैं? पी एंड एल में जाते हैं या ट्रेडिंग पी एंड एल में जाते हैं? बताओ फटाफट बेटा। रेवेन्यू कुछ भी हो सकता है, so correct answer is this. Trading में भी जा सकता है और पी एंड एल में भी जा सकता है। और बताते हैं जरा आपको, बाकी सब आसान आसान है। ये वाला क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है स्कूल्स के अंदर। इसका आंसर आप सब बच्चे सोच के बताना। मैंने आपको इंपॉर्टेंट वर्ड अंडरलाइन कर दिया। कंप्यूटर परचेज बार बार पूछा जाता है, जल्दीबाजी नहीं करेंगे बेटा। कंप्यूटर होता तो असेट है, होता तो असेट है, ध्यान से। रीसेल का मतलब होता है कि पहले आपने कंप्यूटर खरीदा, पहले आपने कंप्यूटर परचेज करा, फिर बेच दिया। पहले कंप्यूटर खरीदा फिर बेच दिया। ये वर्ड ये बताता है कि आप कंप्यूटर को पहले खरीदते हो फिर बेचते हो। इसका मतलब ये कंप्यूटर आपके लिए असेट नहीं है, आपके लिए कंप्यूटर क्या है? गुड्स है। बेटा मीनिंग समझो, नॉर्मली कंप्यूटर असेट होता है क्योंकि आप उसको यूज करते हो, मगर इस क्वेश्चन में क्या लिखा है? रीसेल, खरीदा बेचा खरीदा बेचा, इसका मतलब कंप्यूटर की आपकी दुकान है।
अगर आपकी कंप्यूटर की दुकान है तो वो आपके लिए गुड्स बन गए, और गुड्स, गुड्स हमेशा रेवेन्यू होते हैं। परचेजेस, सेल्स कहाँ आते हैं? ट्रेडिंग में आते हैं, या कहाँ आते हैं? पी एंड एल के अंदर, मतलब सिर्फ ट्रेडिंग में ही आते हैं, सॉरी। तो ट्रेडिंग में आते हैं गुड्स, परचेज और सेल। तो आपको ये वर्ड समझ आना चाहिए, रीसेल। बेटा क्या ये पॉइंट समझ आया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, जल्दी से बताइए। रीसेल वाला, रीसेल का मतलब गुड्स, गुड्स माना जाता है। और इसी बात पर एक ये वाला भी कर लेते हैं MCQ. Large, large advertisement expenditure to introduce a new product. बताओ बेटा, एडवर्टीजमेंट, लार्ज एडवर्टीजमेंट है, कहाँ आएगा? अभी बताया था, ये होता है deferred. Very good Nakul, Nidhi Rawat, खत्म हो गया जी। और देखते हैं डेफर्ड रेवेन्यू। ये रहे क्वेश्चंस जिसके अंदर आपको ये बताना था, ये क्वेश्चंस आपके बुक के हैं, आपको बताना है which of the following is capital expenditure, revenue expenditure और डेफर्ड। ऐसे क्वेश्चंस आपको जरूर प्रैक्टिस करने हैं। मैं आपको हल्का सा बता देता हूं, जैसे इसके अंदर काम की बातें पढ़ते हैं। Point number 4, paper purchase for the use as stationery. जैसे मैं ये कागज खरीद के लाता हूं तो मेरे लिए कौन सा एक्सपेंस हो गया? मेरे लिए हो गया revenue. Advertisement campaign to launch a new product, advertisement हमेशा कौन सा होता है? Deferred revenue. तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको करने हैं। और देखते हैं, फर्स्ट पॉइंट, 1200 स्पेंड करा है रिपेयर पर, रिपेयर का खर्चा नॉर्मल होता है revenue. Point number 2, 2500 overhauling of machine purchase. Overhauling का मतलब होता है पूरी की पूरी मशीन जो आपने खरीदी थी उसकी चेंज कर दिया, पूरी की पूरी मशीन चेंज कर दी। दोस्तों मशीन अगर चेंज हो गई तो उस पर कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। तो इसकी जरूर प्रैक्टिस करना, इसमें डाउट्स भी आ सकते हैं आपको। चलिए आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। Thank you so much all of you. Hopefully next class में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे और मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दोबारा से भेजता हूँ असाइनमेंट के लिए, वो आपके लिए होमवर्क होगा। Take care everyone.